बर्फ़ की सिल्ली तोड़ने में बहुत मेहनत लगती है। उसी से रिलेटेड है हमारा आज का idiom break the ice. Hi everyone, यह है Easy English और आज का ईडियम है Break the ice, यानी कि एक मुश्किल काम होने वाला है। तो मीनिंग पे चलते हैं। Efforts done to make a conversation easy, less strained or tense. Also, when conversation done when two strangers meet. यानी कि ऐसी कॉन्वर्जेशन होना जिसके कारण एग्जिस्टिंग या जो ऑनगोइंग कॉन्वर्जेशन है वो आसान हो जाए या कम टेंशन वाली हो जाए या कम लोड लेने वाली हो जाए। ऑल्सो जब दो स्ट्रेंजर्स मिलते हैं, जब वो हेलो बोलते हैं या कुछ ऐसी बात बोलते हैं जिसके बाद उन दोनों के बीच बातचीत शुरू हो जाती है, उसे कहते हैं ब्रेकिंग द आइस। यानी चुप्पी तोड़ना, विवाद हल करना, तनाव कम करना या फिर पहल करना। तो पहल करना वाला जो मीनिंग है वो स्ट्रेंजर्स वाली सिचुएशन पे अप्लाई होता है and rest of the meanings to the situation that is ongoing और जो कि टेंस हो चुकी है, तो मूड को लाइटन करने के लिए जो बातचीत कही जाए उसे कहा जाता है ब्रेकिंग द आइस, जो कि एट टाइम सिचुएशंस में ज़रूरी हो जाती है। चलिए एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। The party helped break the ice between newbies and seniors. यानी न्यूबीज और सीनियर्स आपस में बातचीत नहीं कर पा रहे थे, काम अच्छे से हो नहीं रहा था, तो एक पार्टी थ्रो की गई और इस पार्टी में सब लोगों ने एक दूसरे से बात की, ब्रेकिंग द आइस हो गया और अब जो है काम करना आसान हो जाएगा क्योंकि कॉन्वर्जेशंस हो गई, हर कोई हर किसी को जान गया और इसी वजह से जो पार्टी थी उसने ब्रेकिंग द आइस करने में मदद की। दूसरा example, After the fight, the duo had a lot to drink. One of them cracked a not so funny joke and it broke the ice. यानी दो लोग थे जो लड़े, उसके बाद उन्होंने बहुत ज़्यादा शराब पी ली और फिर किसी ने नॉट सो फनी जोक यानी ठीक ठाक सा जोक मारा, दूसरा हंस दिया और फिर फिर से दोनों के बीच में बातचीत शुरू हो गई। यानी इस जोक ने ब्रेकिंग द आइस का काम किया। तो जो टेंस सिचुएशन हो रही थी वो लाइट हो गई और दोनों बातचीत करने लगे। Third example, orientation at our company is a great way to break the ice. You must attend all the sessions. यानी हमारी कंपनी का ओरिएंटेशन जो है अच्छा तरीका है कि आप में और दूसरे डिपार्टमेंट्स में बातचीत शुरू हो जाए, ब्रेकिंग द आइस प्रोसेस हो जाए। तो इसीलिए आपको सभी सेशंस अटेंड करने चाहिए। तो कैसा लगा आपको आज का ये ईडियम ब्रेक द आइस? हमेशा ये याद रखिएगा, सिल्ली तोड़ने वाला काम, जो आइस ब्लॉक होता है उसे तोड़ने में बहुत मेहनत लगती है। तो कोई भी कॉन्वर्जेशन जो कि थोड़ी स्ट्रेन्ड हो रही हो, टेंस हो रही हो, उसे ब्रेक करने के लिए जो बातचीत कही जाए उसे कहा जाता है ब्रेकिंग द आइस। अगर आपको चैनल पसंद आ रहा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। कुछ सजेशंस हैं, कुछ कमेंट्स हैं, कुछ क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट सेक्शन का भरपूर उपयोग कीजिए। Thank you.